जब भी घर में दूध फट जाता है तो क्या करते हैं, पुराने ज़माने वाले इसे अपशगुन मानते हैं और हम जैसे लोग इसे पनीर बना करके खा लेते हैं। खैर पनीर की बात तो छोड़ दीजिए, मुझे डर इस बात का लग रहा था कि आज गाली सुननी पक्की है, क्योंकि मम्मी अगर देख लेगी तो बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मेरी मम्मी आगे पीछे किचन में घूम ही रही थी और मैंने उन्हें बताया कि दूध ना फट गया है और मैंने इसे फाड़ा है वीडियो शूट करने के लिए। सो मम्मी ने कुछ बोला नहीं, बट गाइस मैं मॉर्निंग में ना दूध गर्म कर रही थी और ये अपने आप फट गया। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लच्छे इसमें दिख रहे हैं। तो मैंने सोचा कि इस फटे हुए दूध का क्या बनाया जाए, तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी फटे हुए दूध की एक ऐसी रेसिपी जिसे देखने के बाद आप एक बार नहीं बार बार बनाएंगे। और फेस्टिवल का टाइम चल रहा है तो 5 मिनट में बनने वाली ये रेसिपी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। So hello and welcome back to Goldie's kitchen. तो गाइस आज मैं अपने किचन में बनाऊंगी festival स्पेशल रेसिपी जो कि 5 मिनट में बनेगी। और गाइस इसे हम बनाएंगे फटे हुए दूध से, यानी कि जो पनीर निकलेगा उससे हम बनाएंगे। तो आइए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। वीडियो पसंद आने पे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो जब भी घर में दूध फट जाए तो आप क्या करिए, फटाफट से ना उसे 3 से 4 उबाल आने तक और पका लीजिए ताकि दूध पूरी तरीके से फट जाए। उसके बाद क्या करना है, फटाफट से इसे छान लेना है। और ये प्रोसेस थोड़ा फास्ट करेंगे हम, क्योंकि इस पनीर को बिल्कुल भी गर्म होने नहीं देना है, वरना ये थोड़ा सा ना इलास्टिक फॉर्म में आ जाएगा, जैसा कि आपने रबड़ की तरह देखा होगा। तो मैं क्या करूँगी, इसे फटाफट से ठंडे पानी से अच्छी तरीके से धो लूँगी। आप चाहें तो इस रेसिपी को मार्केट वाले पनीर से भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दूध फट गया था तो मैंने सोचा कि चलो इसी से बना लिया जाए। अच्छी तरीके से धोने के बाद मैं इसे 2 घंटे के लिए इसी तरीके से छोड़ दूंगी ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी पूरी तरीके से निकल जाए। उसके बाद हम इसका इस्तेमाल करेंगे एक बहुत ही अमेजिंग सी मिठाई बनाने के लिए। अगर इस वीडियो को बनाते हुए 5 से 10 मिनट लग जाए तो एक्स्ट्रा टाइम आप इंक्लूड मत करना, क्योंकि मैं पूरी तरीके से एक्सप्लेन कर रही हूँ। लेकिन इस वीडियो को यानी कि इस रेसिपी को तैयार करने में आपको टोटल 5 से 7 मिनट लग जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक कढ़ाई, और आप नॉनस्टिक कढ़ाई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इस रेसिपी को तैयार करने के लिए। इसमें ऐड करेंगे पनीर जो हमने रखा था, और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ड्राई हो गया पनीर। इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी हमें इसमें ऐड करना है 4 चम्मच। अगर मेजरिंग कप का इस्तेमाल कर रहे हैं तो 1/4 कप आप इसमें चीनी ऐड कर देना। अभी क्या करेंगे, इसे गैस पे रखेंगे और अच्छी तरीके से इसे पकाएंगे। आपने देखा मैंने इसमें घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया, और इसी तरीके से हमें इसे अच्छी तरीके से पकने देना है। तो हम क्या करेंगे, इसे तब तक पकाएंगे यानी कि 2 या 3 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएंगे, कंटिन्यूसली स्टर करते हुए, ताकि ये जले नहीं। और जैसे जैसे पकेगा ना, आप देखेंगे जो चीनी है वो मेल्ट हो जाएगी और इसमें से मॉइस्चर छोड़ना शुरू हो जाएगा। तो जब तक ये पनीर और चीनी पक रहे हैं, हम क्या करते हैं, नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स को कट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पिस्ता लिया है, आप चाहें तो बादाम भी ले सकते हैं या फिर आप ड्राई फ्रूट स्किप भी कर सकते हैं। तो पिस्ते को क्या करेंगे, हमें अच्छी तरीके से चॉप करना है। तो खैर मेरे पास यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट्स कटर है वो तो नहीं है, तो मैं इसे इस तरीके से नाइफ से एकदम बारीक चॉप करूंगी जैसा कि शेफ काटते हैं। सो गाइस अगर आपको अंदाज़ अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, अपना प्यार कहाँ से दे रहे हैं कमेंट सेक्शन में वो भी लिख करके ज़रूर बताना। सो फाइनली 3 से 4 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पनीर बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है और जो चीनी है वो बहुत ही अच्छे से मेल्ट भी हो गई है। और आप देख सकते हैं ना खूब सारा इसमें पानी भी आया है। तो ये स्टेज बहुत ही सही है दूसरे Ingredients को ऐड करने का।
तो अब मुझे इसमें ऐड कर देना है milk powder. तो यहाँ पर मैं ऐड करूँगी एक चौथाई cup milk powder. आप यहाँ पे कोई भी नॉन डेयरी वाला या डेयरी वाला जो भी milk powder मिले आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी लगभग चार चम्मच के करीब milk powder, या फिर आप एक चम्मच एक्स्ट्रा भी लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क मेड। तो यहाँ पे जो condensed milk होता है उसी को मिल्क मेड कहते हैं या मिठाई मेड कहते हैं। तो ये लगभग सौ ग्राम हम ऐड करेंगे। और अगर आपको इसको इंस्टेंट बनाना है तो इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे दी है, आप देख करके आप बना सकते हैं। साथ ही में हम यहाँ पे ऐड करेंगे दो चम्मच घी। तो यहाँ पे मेरे पास लिक्विड फॉर्म में घी नहीं था तो जो कि मैं फ्रिज में रखती हूँ, तो इस तरीके से मैंने घी को ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे elaichi powder, थोड़ा सा स्वाद के लिए, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और अच्छी तरीके से इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए पकाएँगे तब तक जब तक ये ड्राई ना हो जाए। और आप देख सकते हैं धीरे धीरे ये ड्राई होना शुरू हो गया है। तो इस प्रोसेस को भी लगभग तीन से चार मिनट का समय लग जाएगा। तो हम इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा केसर के लच्छे, अगर आपको डालना है तो डालिए, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं। और अगर आप इसे थोड़ा कलरफुल बनाना चाहते हैं, जैसे कि ऑरेंज कलर हो गया या फिर येलो कलर हो गया, तो इस स्टेज पे आप इसमें फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए इसे तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। और धीरे-धीरे आप देखेंगे ना कि ये अच्छी तरीके से ना थिक होना शुरू हो जाएगा, यानी ड्राई होना शुरू हो जाएगा, इसका मॉइस्चर भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से ये हमारी मिठाई तैयार हो रही है, एकदम परफेक्टली ये रेडी है। तो ये स्टेज एकदम सही है क्योंकि आप देख सकते हैं तले को इसने छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ करेंगे और इसे साइड में रखेंगे और जब तक ये रेस्ट हो रहा है फटाफट से हम ट्रे को ग्रीस कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एल्यूमिनियम की स्क्वायर वाली ट्रे ले ली है। अगर आपके पास एल्यूमिनियम वाली ट्रे नहीं है तो आप क्या करिए, कोई थाली ले सकते हैं, कोई टिफ़िन बॉक्स ले सकते हैं या प्लास्टिक का बॉक्स ले सकते हैं, जो कि स्क्वायर हो या राउंड हो, जैसा आपको पसंद है वैसा आप बना सकते हैं। तो अच्छी तरीके से हमने इसे घी से ग्रीस कर दिया है। तो अब क्या करेंगे, हम इस पर बटर पेपर लगाएंगे। वैसे तो खैर मैं हमेशा ना जब भी कोई मिठाई बनाती हूँ तो रिस्क नहीं लेती, बटर पेपर लगाती हूँ, क्योंकि कभी-कभार कोई-कोई मिठाई चिपक जाती है तो निकलती नहीं है। तो इसलिए मैं बटर पेपर या फिर आप एल्यूमिनियम का भी फॉइल लगा सकते हैं या फिर ऐसे भी आप रख सकते हैं। खैर ये मिठाई तो बहुत ईजिली निकल जाएगी। तो ये मैंने ऊपर से भी इसके ऊपर घी लगा दिया है और अब तैयार किया पूरा पनीर का मिक्सचर इस पे डालेंगे। अच्छी तरीके से डालने के बाद ना हमें इसे फैलाना है और इक्वली और इवनली इसे हम इसे फैलाएंगे। तो पूरा ट्रे तो भरेगा नहीं, तो मैंने आधे ट्रे में ही इसे अच्छी तरीके से फैला दिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और आप ना अच्छी तरीके थोड़ा सा ना हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसे चारों तरफ फैलाना। ये देखिए एकदम परफेक्ट इस तरीके से फैलाना है, जिससे क्या होगा कि ये मिठाई ना अच्छी तरीके से आपस में बंध जाएगी, जिससे कि आप जब इसे कट करेंगे तो गिरेगी नहीं और बहुत ही बढ़िया सेट होकर के तैयार होगी।
अब ये देखिए पूरी तरीके से ये अच्छे से हमने इसे फैला दिया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटा हुआ पिस्ता, जो कि मैंने पहले से ही कट करके रखा था। ये देखिए दिख रहा है ना गाइस, बहुत ज़्यादा लाजवाब। आपको कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना, और अगर आप इस रेसिपी को ट्राई कर रहे हैं ना तो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना। तो ये देखिए फटाफट से अच्छी तरीके से हमें इसे प्रेस कर लेना है कुछ इस प्रकार से, एकदम परफेक्ट। ये देखिए अच्छे से प्रेस करेंगे, आप देख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स भी चिपक गया है। थोड़ा सा केसर के लच्छे भी डाल देते हैं ताकि वो भी चिपक जाए, एकदम रॉयल लुक है, एकदम रिच लुक है इसका। ये देखिए एकदम परफेक्ट इस तरीके से। अब क्या करना है, इसे हमें सेट होने के लिए रख देना है। लगभग 15 से 20 मिनट के लिए आप फ्रिज में रख सकते हैं या फिर आप आधे से 1 घंटे के लिए आप बाहर रख सकते हैं। तो जैसा आपको सही लगे आप वैसा करिए। तो मैं 1 घंटे के लिए इसे बाहर ही रखूँगी, उसके बाद ना इसे कट करके दिखाऊंगी। फाइनली 1 घंटा हो चुका है और ये बाहर ही था, बहुत ही अच्छी तरीके से सेट भी हो गया है, क्योंकि पूरी तरीके से जब तक ये ठंडा नहीं हो जाता तब तक आप इसे कट मत करना। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया दिख रही है मिठाई। कोई यकीन करेगा कि 5 से 7 मिनट में बनने वाली ये मिठाई जो कि हमने पनीर से बना करके तैयार की है, वो भी घर के फटे हुए दूध से, और फेस्टिवल का टाइम है तो गाइस ये बेस्ट ऑप्शन है। इस तरीके से ना बाजार के बेकार वाले मावे हैं उससे भी आप बच जाएंगे और आप ना घर पे इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट टेस्टी एकदम बजट में आप मिठाई भी बना करके तैयार कर लेंगे। तो है ना बहुत ही मज़ेदार। तो आइए फटाफट से इसे निकालते हैं और ये देखिए गाइस कितनी आसानी से ये निकल गया है। तो इसी तरीके से एक एक करते सारी मिठाई को निकालेंगे और ये देखिए गाइस दिख रहा है ना बहुत ज़्यादा लाजवाब। गाइस मेरी तो ना ये फेवरेट मिठाई है और ना मुझे नहीं पता था कि इतना ही आसानी से ये मिठाई बन जाती है। इस मिठाई का क्या नाम है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना। खैर मुझे भी तो पता चले कि ये मिठाई कौन सी है। और ये देखिए गाइस है ना बहुत ज़्यादा लाजवाब, सेट होने के बाद ये और ज़्यादा अच्छी दिख रही है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और खाने में बहुत ही मज़ेदार। तो आइए मैं इसे तोड़ करके भी दिखाती हूँ ये मिठाई कैसी है। और ये देखिए गाइस, वाओ कितनी मज़ेदार ये मिठाई बन करके तैयार हुई है, वो भी 5 से 7 मिनट में। और आप इसे Raksha Bandhan पे ज़रूर ट्राई करना, पूरी फैमिली भी खुश हो जाएगी और आपका जो भाई है वो तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा। और ये मिठाई ना बहुत ज़्यादा मीठी भी नहीं बनती, बहुत टेस्टी लगती है। तो आप इस रेसिपी को तैयार करिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तब तक के लिए till then take care, bye bye, thank you for watching Goldie's Kitchen, bye bye.